पर हम लोगों ने तीन बार दो इस्पेशलाइज्ड यह किया है और हम लोगों ने पहले उससे पहले स्टोरी का क्या महत्व है उस पर हम लोगों ने काफी चर्चा की हुई है अल्रेडी इसमें हम लोग बात कर रहे हैं अभी जो किसीज की जो स्क्रॉल पेंटर्स है इन फैक्ट जो स्क्रॉल पेंटिंग के साथ स्टोरी टेलिंग करते हैं तो इक स्क्रॉल पेंटिंग के साथ स्टोरी टेलिंग बहुत ही पुरानी चीज है और अभी के समय में हम लोग जब छोट वे हुआ करते थे तो अपने गाउं में बाइसकोप वगेरा का चलन था और वो सब आता था बाइसकोप वगेरा और दिखाया जाता था अलग-अलग गाउं के अलग-अलग कहानिया होती हैं तो जिस तरह से बंगाल के गाउं में या गुजरात के गाउं में जब स्टोरी टे का वो continue करते हैं उसी हिसाफ से बनाते हैं इस तरह से audience क्या होती है पूरी तरह से बंध जाती है उस narration जो आर्ट या जो painting दिखा रहे हैं उसको देख करके उनको ऐसा लगने लगता है कि यह painting के world में वो घुश जाते हैं इसी कुसी तरह से जैसे picture के अंदर होता है picture के अंदर भ परने वाला वो उस हिसाब से ही आपको वो picture दिखाता है एक एक scene को describe करेगा पहले जो है story बोलेगा और उसके साथ साथ जो है वो scene को describe करेगा जितना scene दिखना चाहिए वो उतना ही दिखाएगा बागे के scene को छुपाएगा तीसरी बात जो scene के अंदर हो रहा है जो आपके जो story के अंदर हो रहा है उस चीज को audience को दिखाएगा और साथ में बताएगा कि वो scene के अंदर वो चीज नहीं दिख रही है यानि एक पूरा जो system है उसको इस तरह से ingrosp करने के लिए लोगों को एक दम उसमें समा जाने के हिसाब का उसकी जो narration है story का वो होगा और साथ में क पिक्चर को भी उसी हिसाब से unfold करेगा पिक्चर को भी उसी हिसाब से दिखाएगा जैसे बहुत सारे कुछ चोटे चोटे एक्जामपल्स आप ले सकते हैं cinema भारत के scene के अंदर आपको दिखा रहा है painting के अंदर की आसमान में चुप करके यानि पता नहीं रावन का जो एक बेटा है उसके बारे में कहा जाते की वो जब रामायन का सीन चल रहा है बैटल सीन है और उसके अंदर रावन का एक बेटा है इंद्रजीत वो जो है छुप करके उसके अंदर क्वालिटी है वो छुप जाता है और छुप करके तीर चला रहा है भगवान राम की सेना के ऊपर जब वो तीर चला रहा है इंद्रजीत तो क्या देखने क कहां पर है तो वो दिखायागा, पेंटिंग बनी हुए उसके अंदर दिखायागा, क्लाउड के अंदर जो है, वो छिप करके एक आदमी जो है, वो तीर चला रहा है सेना के ऊपर, तो क्या बता चल रहा है, scene के अंदर क्या है भगवान राम या और जो battle field में जो लोग हैं उसके teer आते हुए देख रहे हैं वो teer चल रहा है वो देख रहे हैं वो लेकिन उस इंसान को नहीं देख रहे है लेकिन जो audience है उसको ये बताया जारा है कि ये teer कौन चला रहा है रावन का जो बेटा है वह चला रहा है तो वह स्टोरी के अंदर बताया जा रहरे है यानि audience जो है उसको कुछ दिखाया जारा रहा है उसके अंदर story के अंदर कुछ और चीज देखी जारी है यानि जो इस चीज को किसी scene को दिखाना है ओडियन्स को और ये भी बताना है कि फलानी सीन जो है वो ओडियन्स के लिए है सिर्फ जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहा है एक तरह से स्टोरी के अंदर उसको वो चीज नहीं दिख रही है तो ये बड़ी इंट्रेस्टिंग तरीका होता है उनका जो स्टोरी टेलर्स हैं जो खास करके जो स्क्रॉल पेंटिंग्स को दिखा दिखा करके स्टोरी बोल रहे हैं वो उसना आ रहे हैं तो इस तरह की बहुत सारी उनकी टेक्निक्स हैं बहुत सारे स्टाइल हैं ये सारी चीजें जो है वो क्या हो रही है लोगों से connect करने के लिए हो रही है लोगों से जो story है उसके साथ वो connect कर रहे है ठीक है यह जो storytelling का जो पूरी कहानी है आपको अगर हम थोड़ा सा उसको समझने की कोशिश करें तो यह कहानी ठीक उसी तरह से जिस तरह से mask के साथ story सुनाने वाई लोगों का था जिस तरह से पपेटियरिंग के साथ स्टोरी सुनाने वाई लोगों का था क्या कि वो दोनों जो रिच्वल आस्पेक्ट है स्टोरी का इसमें भी वो रिच्वल आस्पेक्ट जो है वो देखने के लिए मिलेगा जिस तरह से प्रांपरतिष्ठा जो है स्थापि के अंदर भी जो है वो उस तरह के रिजूवल्स उस तरह के टश्राजड सब्सक्राइब को फालो किया जाता है तो यानि अए जो लेकर की चारण या जो श्टोरी टेलर है वो अगर वह घूम रहा तो वो उसको जत्रा कह रहा है, जत्रा क्यों कहता है, जत्रा इसलिए कहता है, कि वो पिल्ग्रिमिज मानता है, ठीक है, उसका जो स्टोरी टेलिंग है, इसके साथ अपने पटुआ के साथ या जो अपनी जो पिक्चर हैं, स्क्रॉल, पेंटिंग्स हैं, उनके साथ जब वो ट भगवान की दर तक जाता है, तब वो यातरा거나 या, पिलग्रिमेज कहलाता है, तो उसके पास कौन से भगवान है?, वो भगवान किस चीज के अंदर है, उसी स्क्रॉल पेंटिंग के अंदर है, इसलिए कि स्क्रॉल पेंटिंग जो है वो अपने आप में ये मानी जाती है कुछ जगों पर कि स्क्रॉल पेंटिंग के अंदर जो है भगवान स्वैम बसते हैं और इन फैक्ट उनको बसाया जाता है कैसे ठीक उसी तरह से जैसे परान परतिष्ठा करके रीचूल करके परान परतिष्ठा अब जो है और अंदर भी समाहित करवाई जाती है उनको अहवान क क्या जाता है भगवान को कि वह आकर के इसमें रहें ठीक तीक असी तरह से जिस-थरे से एक मंदिर के उत्त बसदोन मूर्थी लगाए जाती है और उसको उसके अंदर प्रान परतिष्था के लिए क्या किया जाता है अहवान क्या जाता है भगवान को एक रिचुवल करके और उसको जह स्थाबना की जाती है मूर्थी के स्थाबना की जाती है तब उसमें माना जाता कि भगवान उसके अंदर ह हैं कोई भी मूर्ती जब तक वह रिश्वल ना हो जाए तब तक उस मूर्ती की कोई अहमियत नहीं है वह सिर्फ मोर्ती है तो इसी तरह से इसके अंदर भी कोई पेंटर है मान लीजे कि कोई स्टोरी टेलर है जो भोपा कहलाता है राजस्थान के अंदर खास करके तो और वो उसके लिए जो पेंटर है वो जोशी क्लैन का पेंटर है वो पेंटर ने पेंटिंग बना दी स्क्रॉल पेंटिंग बना दी लेकिन अब क्या चीज़ है कि जो भोपा है उसके अंदर ritual करके भगवान को आहवान करेगा जिन जिन भगवान की stories उसके अंदर है उसके अंदर अस्थापित करने के लिए तो क्या चीज़ है कि वही सारा ritual टैबू जो आपको देखा था हम लोग ने किसी इसके अंदर mask वाले mask के अंदर mask के अंदर जो mask की eye opening ceremony है या फिर जो puppet के अंदर प्रवान पर तिस्था स्थापित करने की जो ceremony है वही सारी ceremony और वही सारी taboo जो है यहां पर भी देखने के लिए मिलेगा तो यह taboo और यह सारी चीज़ें जो है वो वही चीज़ें जिस तरह से उसमें देखा जा है इसमें अगर मान लिजे कि यह इनके जो canvas है या जो पट है जो जो पेंटिंग है scroll painting है अगर वो मान लिजे कि खराब हो जाती है किसी तरह से च्छती ग्रस्थ हो जाती है damage हो जाती तो उसका जो है वो नदी के अंदर भाया जाएगा उसी तरह से जो जिस तरह से कटपुतली को के साथ किया जाता था उसको जह सम्मान तुर्वक तरह से उसका अंतिम संसकार किया जाएगा तो यह एक तरीका है उसका अपना एक रिच्वल आसपो एपक्ट है इसलिए चुकि उसको shrine माना जा रहा है ऐसी चीज माना जा रहा है जिसके अंदर भगवान recite करते हैं या उनका अंश एक तरह से recite करता है तो यह चीज जो है वही जो हमने पुराने traditions देखे different objects के साथ जो story सुनाने वाले होते हैं ही सारे traditions जो है यहां पर भी देखने के लिए मिलते हैं अब यह कितना पुराना है यह कहां से आया है अगर हम लोग इसको थोड़ा सा इसकी तहासिक्ता या historicity को समझने की कोशिश करें तो क्या है third century AD के अंदर कुछ हमारे पास जैना text है जिससे हमें पता चलता है कि पट चित्र का concept जो है बहुत पुराना है early जैना text है भागवती सुत्र जिसके अंदर एक मखाली घोशाल की बात की गई मखाली घोशाल जो क्या है कि जो अजिवी का संथ है मंक है या फिर अजिवी का जो teacher है basically एक बड़े मशूर अजिवी का teacher है शामनिक religion के अंदर जो एक ही समय में almost जो है वो सारे के सारे शामनिक religion जो है वो आ रहे हैं उन में से अजिवी का एक सेक्ट है पहला जैसे आपने सुना होगा शामनिक religion या सेक्ट के अंदर बुद्धिजम जैनिजम अरे सही अजिवी कास तो अजिवी का यह जैना टेक्स्ट के अंदर हमें अजिवी काओं के बारे में पता चलता है कि जो मंखाली घोशाल नाम के अजिवी का टीचर है उस समय में वो कौन है वो बताते हैं कि वो मनखा के पुत्र है जिनका नाम मंखाली था मंखा क्या होता है मंखा कहते है पिक्चर शो मैन को और उनका नाम जो पिक्चर शो मैन थे उनका नाम था मंखाली और उनके पुत्र का नाम था जो अजिविका टीचर है मंखाली गोशाला तो मंखाली गोशाला जो है वो की बात हो रही है जिसके उसके description में मंखाली गोशाल के description में हमें पता चल रहा है क्या कि जो मंखा या picture showman जो है वो उस time में भी हुआ का ते रही 3rd century AD के आसपास में चल रहा है वहीं हमें एक और ये जैना टेक्स जो है भागवती सुत्र जो है वो बताता है कि कुछ mendicants के बारे में बताता है कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताता है जो monasteries के अंदर जैना Monasteries के अंदर विजिट करते हैं ठीक है और भागवती सुत्र के अंदर बताया गया है कि इसके बारे में कि जो special type के mendicants होते हैं जो क्या ले कर और वह पिक्चर दिखा करके स्टोरी बनाते हैं.. ऐसे ठर्ट के एक टेक्स्ट है.. मतलब थर्ट से फिफ्च रूरी एडी का माना गया है.. और पप्ति का स॥े.. उसके अंदर माना गया है उसके अंदर भी जह है ऑपपटिका सुत्र के अंदर मनखा क्या मेंशन मिलता है फिर से मिलता है उसके अंदर वो भी जो है एक जैना स्रेक्ट है जो बताता है कि इस चैत के अंदर जो जो जैन मोनेस्ट्री होती है चैत उसके अंदर जो है बहुत त एक मागग को वैसे ही जो है उसी में मनखा भी होते थे यानि पिक्टर शोमान भी होते थे अपतिका सूत्र के अंदर जो बताए जा रहा है कि चैत्र के अंदर बहुत सारी लोग विजिट करते थे जिसमें मनखा और मागहा, मगहा ये दोनों लोग होते थे, मगहा वो simple bard है और जो मनखा है वो picture showman है, तो ये चीजें ये जो हमें मिल रहा है वो किसी से मिल रहा है, जैना टेक्स जो हो बता रहा है इस बारे में, हमें बुद्धिस्ट ट्रेडिशन के अंदर भी ये चीजें म मिलता है, चारण चित्ता एक शब्द मिलता है, जिसको लोगों ने क्या चीज समझा है, उसको समझा है, चारण चित्ता जो है, वो क्या चीज है, मुबाइल पिक्चर जिसको कह सकते हैं, मुबाइल पिक्चर कह सकते हैं, और ये चारण चित्ता जो है, उसके बारे में बता यह लिख गया है कि कुछ ब्राम्न हेरेटिक्स होते हैं वो ब्राम्न हेरेटिक्स अब इसको हेरेटिक्स को आप लोग डिशनली देख लिजेगा वैसे उसको मुनाफिक कहते हैं तिल्टिंगेटिव टर्म है जिस तरह से term होता है विधर्मी उस टाइब का टाम है तो वो कहा रहा है कि ब्रहामन हेरिटिक्स जो है वो क्या करते हैं यह कौन कहा रहा है बुद्धिस टेक्स्ट कहा रहा है वो यह कहा रहा है कि ब्रहामन हेरिटिक्स हेरिटिक्स जो है वो क्या करते हैं एक पट कोठका ले करके चलते हैं पट क कोठका के अंदर जो है लेक पटी होती है लेक पटीवा होता है जिस यानि ये दोनों चीजें और वो क्या करते हैं वो दिखाते हैं उसको और वो दिखा दिखा करके स्टोरी बताते हैं कि किस तरह से नर्क में उनके साथ अगर कोई धर्म के अनुसार कारे नहीं करेगा काम न निकाय के अंदर ये सम्यूत निकाय की जो कमेंटरी है तो उसमें जो है यह बात कही गई है बुद्धिस्ट इसमें कहा गया कि सम्यूत निकाय की जो कमेंटरी लिखी गई है उस कमेंटरी के ऊपर उसमें जो है बताया गया है डिफरेंट ब्रहामन हेरिटिक्स के बारे में कि वो, ब्रह्मन हेरिटिक्स, जो है, वो क्या करते हैं, एक, अजर्विए स्क्रॉल लेकर करके, और वो घूमते हैं, और लोगों को बताते हैं, कि यह किस तरह से, झो है, आपके साथ, नेक्स्ट लाइफ के अंदर, अगर आपने, धर्म के अनुसारकार नहीं किया है, धर्म के हिसाब से काम नहीं किया है, तो आपके साथ क्या हो सकता है? या अच्छे का अच्छा सलोक होगा और बुरे का बुरा सलोक होगा वहाँ पर, इस तरह से जो punishment है या जो reward है, जो दूसरी life में बिलेगा, उसके बारे में वो बताता है, उसके बारे में बता रहा है, तो scroll painting के साथ story tellers जो हैं वो उस समय में भी थे समयुत निकाय की समयुत निकाय की कमेंटरी लिखी गए है उस समय में भी थे और वो क्या करते थे उसकी theme भी पता चल रही है theme क्या है? theme यह है कि जो यहां से मरने के बाद hill के अंदर punishment किस काम के लिए क्या होगी और अगर heaven की बात होती है तो उसकी जो reward हैं वो किस तरह के होंगे यह description मिल रहा है यानि हमें दोनों चीज़ें मिल गए यह भी मिल गया कि जिस टाइम में Buddhist जो है बात कर रहा है कि ऐसे लोग उस टाइम में होते थे और दूसरी बात यह भी बता रहा है कि क्या theme होती थी उस स्टोरी की क्या theme होती थी वो भी चीज़ बता रहा है Buddhist यह एक आनंद कुमार स्वामी जो है यह है scholar है इसके और वो जो है बताते हैं कि लखन सुत्र के जो है के अनुसार जो है कर्म और पनिश्मेंट जो Hinduism के अंदर यम लोग का description जिस तरह से मिलता है कि कर्म का पहल मिलेगा आपको पनिश्मेंट क्या मिलेगी तो यह कहां लखन सुत्र के बारे में कह रहे हैं और ठीक उसी तरह से जैसे कर्म और पनिश्मेंट की उसके अंदर बात की गई है उसी तरह से जो है देवदत सुत्र के अंदर भी इसी तरह की बात की गई है कुछ अगर हम लोग थोड़ सा देखें कुछ स्रिकुलर यानि धर्मेत्तर कह लीजिए यानि नॉन रिलिजियस टेक्स्ट जिसमें कुछ जैसे विशाखादत का मुद्रा राक्षस है मुद्रा राक्षस है फिर उसके बाद जो है दूसरा एक बान का हर्जश द्रित्रम है ठेके इन दोनों विशाखादत का मुद्रा राक्षस यमपटिका का description मिलता है यमपटिका picture showman की बात हो रही है उसके अंदर भी उसी के अंदर yumupattika yum मतलब yum yum92 होक से related, yumliche ज़िलेटेड, yum राज से related तो yumupattika फिर वही जो है hell के अंदर क्या punishment मिलेगा, किस क्रम के लिए उसके बारे में जिक्र कर रहा है कौन? मुद्रा राक्षस का विषाखादत का जो लिखा हुआ मुद्रा राक्षस है वहीं, बान के हरिश्च चरित्रम के अन्दर भी हमें यमपटिका का description मिलता है इसका मतलब क्या है कि हर्ष रित्रा के अंदर भी वही वाइसेज के लिए जो पनिश्मिंट मिलेगी वर्चूस के लिए जो रिवार्ड मिलेगा वो उसके उपर भी डिसकस उसके अंदर भी किया गया है कि यानि ये थीम जो है यम की या जो स्क्रॉल पेंटरस जो स्टोरी सुनाते थे वो थीम बहुत पुरानी है और मुद्रा राक्षस के अंदर भी उस थीम का जिक्र मिलता है और आपके बाद में हर्ष रित्रा के अंदर भी हर्ष रित्रम जो बान की लिख्य हुई है उसके अ मिलती है सुकुमार स्वामी की सुकुमार स्वामी की जो स्टोरी है उसके अंदर वो बताते है उस स्टोरी के अंदर बताते है कि किसी तरह से एक ब्राम्मी जो है अपनी बेटी के साथ कहीं जा रहा है किसी वीज में वहां पर उसको एक व्यक्ति मिलता है जिसको राजा के लो क्रe judgment के ले जा रहा है तो पता कि यह कौन आप्मी है तो पता चला कि विकति जो है क्या है यह वही एक विकति है जो क्या करता है इस Mia प्रिंट इस ले जाया जा रहा है कि उसको माना जाता है कि ये किसी का जासूस है ये किसी तरह का जो है उसने जो है जासूसी करने के लिए जो है वो ये किया है या फिर उसने जो है कोई चोरी वगरा कर ली है तो मतलब कहते हैं कि शायद उसने उसे स्टोरी के हिसाब से क्या चीज़ है तो क्या चीज़ है कि वही जो suspicion है कि इस पर itinerant जो storytellers हैं जो एक जगह से दूसरी जगह जा जा करके storytelling करते हैं उसके अंदर accuse किया गया है कि क्या होता है कि वो अपनी storytelling कर रहा है जिससे जो है सारे लोग उनका ध्यान उनके ऊपर चला जाता है और जब ध्यान उनके ऊपर चला जाता है तो वो क्या करेगा वो उसके जो आदमी है वो चोरी कर लेते हैं तो जैसे मेले में होता है अंकी मेले में जो है वो कोई खेल दिखा रहे हैं भीड जमा हो गई है और धीरे से सब pocket मारी कर रहे हैं वही concept जो है आप समझ लीजिए कि सुक्मार स्वामी की स्टोरी के अंदर भी दिखाया जा रहा है इसके बारे में यानि क्या चीज़ है कि picture showman हो पपेटियर हो या mask storyteller हो उनको शक की निगाह से देखा जा रहा है इस स्टोरी के हिसाब से भी और हमने पहले भी बात कि थी कि उनको शक के निगाह से देखा जाता है कि वह क्या कर सकते हैं या किसी तरह का ये negative element है लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि साथ में वह story tellers जो है उनको शक की निगाह से बहले ही देखा जा रहा हो लेकिन वह ritual aspect भी उनका important है उनको जो है ये माना जाता है कई दफ़ा कि वह उनके उस performance से जो है वह good domain आएगा इसके अंदर गाउं के अंदर कोई जो बुरी आत्माएं हैं वो चीज़ें जो है वो कोई बुराई जो है वो देरे देरे खतम हो जाए मतलब खतम हो सकती है तो जैसे epidemic वगएरा की बात की कि वो जो है अगर epidemic आया हुआ है ये performance करवाया जाए तो वो खतम हो जाएगा तो इस तरह की rituals इस तरह के जो ritual aspect है वो भी माने जाते हैं सिर्फ उनको suspicion की निकास ही ने दिखा जा रहा है बलके इन सब चीज़ों में believe किया जाता है और वो वो भी एक fact है तीसरी चीज़ के वही picture showman है जो अपना पटुआ लेकर के चलता है उसको जो है फिरोशा के order से जो है उसको जलवा दिया जाता है और वो क्यों जलवा दिया जाता है उसमें reason लिखा हुआ है कि वो इसलाम में convert नहीं हो रहा था इस वज़े से उसको जलवाया गया है लेकिन उसी के साथ जो है जो जीत्रपटी का उसके पैर के उपर भी रख दी जाती है उसके सर उपर भी रख दी जाती है जलाने के लिए कहने का मतलब यह है कि यहां पर भी उसको punishment दी जा रही है बहले कारण कोई भी हो यानि क्या चीज़ है कि अगर देखा जाय तो यह क्या है पूरा शक का जो मतलब किसके खिलाफ, खास करके इटिनरेंट ये हैं, शोमेन हैं या स्ट्BER-डिटेलर हैं उनको शक कि निगास से देखा जाता है तब भी जब traveled엔शेंट परियोड के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं श्मैडिवल पिडियोड के अंदर बात करें यानि कुल मिला करके देखा जाए तो दो बाते साफ हो रही है आपर पहली बात जो है वो यह कि ancient period में हमें जो चीज़ें मिली हैं उससे हम यह पता चलता पता कर सकते हैं कि third century onwards जो है हमें medieval period तक के आसानी से picture showman की चीज़ें मिल जाती है और दूसरी बात जो पता चलती है कि उनकी जो थीम होती है picture showman की जिनरली क्या होता है यम से related यम लोग से related या punishment और इस से related, rewards से related कि मरने के बाद जो है जो punishment मिलेगा और जो reward मिलेगा उसके बारे में जो है यह पूरा discussion मतलब पूरा जो theme है यह दोनों चीज़ें पता चल रही हम लोगों को दूसरी चीज़ क्या चीज़ें कई दफ़ा उन्ही theme के अंदर जो है अब हम लोग आज की date में जब देखते हैं या modern times के अंदर देखते हैं तो अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग themes को perform किया जाता है हमने पहले भी बात की है कि main theme में से यह epic जो है वो भी एक important theme होती है यानि रामायन है महाबारत है या पुरानिक tradition की जो बहुत सारी stories है तो उन सब को हम लोगों ने ग्रूप में रखा था वो क्या था पुरान पुरानिक stories तो चाहे वो महाबारत की story है चाहे आपके रामायन की story है या different पुरानों से लीगे stories है mythology जो है वो उनको हम Hindu mythology के category में या फिर हम लोग पुरानिक stories के रूप में लेते हैं दूसरा जो था बुद्धिस्ट tradition और जैना tradition की जो वे stories है उनकी भी बात करते है ठीक और तीसरा जो tradition होता है वो local tradition की बात होती है तो हम लोगों को कि यहाँ पर क्या देखने की मिल रहा है local tradition में जैसे local heroes के बारे हम बात की गई हो या इस तरह की चीज़ें तो अब क्या चीज़ है कि यह सारी जो तीनों तरह की जो थीम की बात की गई है story के अंदर वो तीनों तरह के theme जो है वो इसमें भी देखने के लिए मिलेंगे लेकिन इसमें एक addition है एक तरह से वो यह है कि यम लोक के बारे में और reward और punishment के बारे में जादा बात की जा रही है और साथ में रामायन महाभारत और different पुरानों के जो है stories के बारे में बात की जाती है ठीक सुनाई जाती है story यह सुनाई जाती है दूसरा जो है अब इसमें कैए regional variations भी हैं बहुत सारे उन सब चीज़ के लावा एक variation जो हम लोगों ने देखा वो जया कि यहां पर यम वाली story जो है जादा popular है दूसरी बात क्या है regional variations painting के अंदर भी होती है painting के अंदर जैसे महरास्टा के अंदर चित्रकाथी painting होती है उसके अंदर क्या होता है कि एक painting का पूरा block होता है इसमें और एक चार खाने म horizontal या vertical scroll नाओ करके क्या है वो जो है एक पूरा board सा बना हुआ है उसको चार खाने में बाटा हुआ है और उस हिसाब से चित्रकाथी painting महरास्टा के अंदर उस हिसाब से दिखाए जाती है वैसे ही जो है अलग अलग इसके अंदर यम पतिका का जो आपको बताया है यह गुज का ट्रेडिशन है गुजरात का उसके अंदर क्या है उसके अंदर जो है वो क्या करते हैं एक स्क्रॉल के शकल में पेंटिंग है और यहां भी गुरोडा पेंटिंग के अंदर भी यह popular बड़ी theme है कौन सी यम वाली story जो है वो जादा popular होती है ऐसे ही जो है आप देखिगा क कि चाहे वो गुजरात का यह हो चाहे आपका यहां का हो गुजरात का जो कौन सा है गुजरात का हो चाहे वो आपका महाराष्ट का हो गुरोडा पे ट्रेडिशन हो गुजरात का यह हो यह सारे ट्रेडिशन में आप एक चीज़ देखिएगा कि अलग अलग अस्टाइल अल धम छादा होगी कहीं कहीं पर दूसरी थीम थीम जादा होगी इस तरह की चीजें देखने के لिए आपको मिलें और है नॉर्मल है कि मतलब region वाइस ञफिकेशंस पेंटिंग थुकितिंख केच सब्सक्ड शुर्बाइब कि तीन आब आप आ पनार I तो यह दोनों चीज़े मिलेंगे, आप जैसे गुजरात के अंदर जैसे बताया आपको कि यम वाली स्टोरी जह हो जादा है, तो वैसे ही आपको राजिस्थान के अंदर पाबु जी के स्टोरी जह हो जादा मशूर मिलेगी, वहाँ पाबु जी के स्टोरी जह हो जादा प्रश्मी गनेश शीव और इस तरह के जो कुछ एपिसोड्स है रामायन के उनको भी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है तो इस तरह से अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग तरह के इंपॉर्टेंस हैं पेंटिंग्स को ले करके मतलब इससे स्टोरीज को ले करके फिर उसके बाद आप चले आएए अगर हम लोग देखें कि हाँ तो यह क्या जो यह पेंटिंग्स के अंदर जो डिफरेंट तरह की जो वैरियेशन्स हैं वो आपको देखने के लिए मिलेगा हर जगाए पर अब चाहे यह गुजरात का गरोड़ा पेंटिंग का हो चाहे वो बंगाल का पड़ुआ पेंटिंग का हो अब बंगाल की बड़ी इंट्रेस्टिंग से स्टोरी है बंगाल की क्या इंट्रेस्टिंग से स्टोरी है बंगाल का जो पूरा यह है स्टोरी की थीम है या वो बहुत डाइनमिक है बहुत जादा जो है वो चेंज करता रहता है जैसे और उनके अंदर जो इन्नोवेशन है वो जादा है बंगाल के पटुआ पेंट स्टोरी टेलर्स के उपर उनके अहां त्रीक अब उसमें क्या चीज़े दो तीन चीज़ें पर रहा है स्टोरी के हिसाब से जैसा पैटर्न उसके मिलते हैं उसके हिसाब से भी वो कुछ चीज़ें बन रही हैं बंगाल के अंदर जो है वो नई-ई-ई के स्टोरी जो है उसमें इन्वेंट की जा रही है जैसे हरिश्चंद्र तारामती के स्टोरी है शर्वन और उसके प्लाइंड पैरिंट्स हैं उनकी स्टोरी है फिर उसके बाद जो हैं तो मौडर्ण स्टोरी आन तक कें इंड्रा घंधी के मॡर्डर की स्टोरी है डिख जो डिफेर्ट्ट जो टैसूए हैं बश्च 수 case मौडर्ण टाइमस उसकी इस्टोरी है तो इस तरह वह बहुत ही innovative हैं वह क्या कर रहें कि जो newspaper या जो कहानिया जो उन को मिल रही उन कहानियों को भी वह innovate करके उसको लिएक रहे हैं वह इतना इन्नोवेशन में करते हैं एक तरह वो पहले क्या करते थे वो स्टोरी सुनाते थे और स्टोरी पिक्चर के माध्यम से स्टोरी सुनाते थे हमेशा से और उनकी जो स्क्रॉल होती थी वो क्या होती थी वर्टीकल होती थी यह स्क्रॉल इसको वर्टीकल स्क्रॉल को वो दिखाते थे और यह स्टोरी सुनाते थे अ से वो समाजने लगे कि oriental culture जो है उसमें क्या-क्या चीजे हैं तो यहां की सब कुछ है stories है यह है वो है paintings कहा हैं तो इंडिया की जो original paintings धूनने की जो कोशिश की गई उस paintings में जब देखा किसी ने कि यह जो गौं के अलाके में पटुआ painter पटुआ जो story tellers हैं वो painting लेके आते हैं उनकी scroll को देखा गया और वो जाद अदर जो है उसमें कहीं मिला के कई जो अंग्रेज अफसर हैं उसको जादा हो इंट्रेस्टेट की चीज़ में जादा हो गया वो painting में जादा इंट्रेस्टेट हो गए जो कि ऐसे simple sketches होता था कई दफा सारे पर सारे जो पटुआ स्टोरी टेलर हैं उनको स्टोरी टेलिंग आती थी वो अच्छी painting नहीं आती थी तो क्या चीज़ हुआ कि लोग जो है उनकी story के अंदर कम इंट्रेस्टेट जादा जो है उनकी painting के अंदर इंट्रेस्टेट हो लें लगे तो क्या हुआ कि जो patronage मिलेगा आपको किस चीज़ के लिए painting दिखाने के लिए patronage मिल रहा है storytelling के लिए नहीं मिल रहा है तो क्या करेंगे आप अपने उस art को जादा उभारना शुरू कर देंगे पटुआओं के साथ भी यह हुआ बंगाल के अंदर जो है जो different पटुआ थे उन्होंने क्या कि पेंटिंग देखने की ज़्यादा दिमांड हो रही थी कुछ-कुछ वो बना-बना करके बेचनी शुरू कर दी चुकि मार्केट उनका पूर कलकत्ता के जो भद्र लोग है उसके अंदर पुरा मार्केट डिवलप हो गया था in fact पेंटिंग का चुकि स्क्रॉल पेंटिंग को सीधा पेंटिंग को इस तरह से रखने में यानि जो वर्टिकल पे पेंटिंग बना सकते हैं उन्होंने का कि बिलकुल बना सकते हैं और धीरे धीरे जो पेंटिंग है वो धीरे धीरे जो होरीजोंटल पेंटिंग बनाना शुरू कर दिया तो शुरूआत में क्या थी वो वो वर्टिकल पेंटिंग थी पैट्रोनेज की डिमांड की वज़े स जो है वो horizontal painting हो गई जो पटुआस थे वो क्या थे स्टोरी टेलर थे वो painter की रूप में जाने जानने लगे तो इतना सादा innovative है और patronage driven एक तरह से और creative हैं कि उन सब चीजों को जो है वो create करना शुरू किया तो यही चीज यही चीज जो है हमें किसी के अंदर देखती है उनकी painting और storytelling के ऊपर भी दिखती है हम लोगों को तो मतलब नहीं नहीं तरह कि जो stories है जैसे हम लोगों ने बात की तरह राजस्तान के अं जो रीजन में कही जाती है यहां पर क्या है यहां पर बहुत तरह के नए नए story बंगाल रीजन के अंदर बंगाल और उडिशा रीजन के अंदर उन stories को कि जो variety है वो बहुत जादा यहां पर बढ़ी हुई देखने के लिए मिलती है खासकर के बंगाल में जो पटुआ पटुआ पेंटर्स हो बहुत जादा इन्नोवेटिव पेंटर है contemporary time के अंदर यानि जब माली जी की इंडिपेंडेंस के बाद कर लें हम लोग के इंडिपेंडेंस के टाइम में जो है वो किस तरह की इंडिपेंडेंस के बाद के जो पेंटिंग है उसका एक पूरा आपको क्या चीज़ है कि आज की डेट में क्या हो रहा है जैसे आपको बताया कि शर्वन कुमार की स्टोरी है तो इसी के ओ कंटिन्यू करते हुए क्या एक कटाक्श के लूब में कि आज की modern time में कैसे होता है ठीक modern time क्या चीज़ है modernity क्या लेकर के आया है उसके बारे में वह बात करने कि सिने मा हॉल जाने से लोग कैसे खराब हुए हैं तेख उसके बाद जो है फिल्में देखने की क्या क्या नुकसान है उसकी बात कर रहे हैं कि चिन के अंदर जो रोल चेंज हो गया है उसकी बात करते हैं जो कॉमन घ्रिवांस होती है कि जो वैलूज है वो अलग हो गए है वैलूज बदल गए है कि इसके ही क्या किते हैं और लोगों के उपर सीनेमा का बहुत खराब असर पड़ा है लोग तो उन सब चीजों के उपर भी वह बात करें वह पैंटिंग बना रहे हैं और उसके बाद सब्सक्राइब बना रहे हैं अब उसमें जैसे एक पैंटिंग देखिए क्या चीज़ है कि ससुरजी खड़े हुए है और जो उनकी बहु है वह उनका पैर छो रही है यह बैड एफेक्ट बताया गया है किस चीज़ का सिनेमा देखने का और इस तरह से तो इस तरह की जो ए सब्सक्राइब की स्टोरी नहीं स्टोरी बना रहे हैं इतनी नहीं स्टोरी बना रहे हैं कि आप देखिए इंद्रा गांदी का जो मिदनापूर रीजन है बंगाल के अंदर मिदनापूर रीजन के अंदर एक पूरा स्क्रॉल पेंटिंग है और स्टोरी है जिसके अंदर इ और मास मीडिया से यह जाकत रहा है तो वह चीजे पुछ पीज़ समरी मीठी माइफिल बना दिखाना एlt पिक्चर दिखाएंगा उसके बाद फिर पेंटिंग शुरू करेंगा, उसके अंदर क्या होगा, किसी गौड की पिक्चर होती है, तो उसको कैसे पहचानते हैं, कुछ स्पेशल उसके अंदर डिपिक्ट किया जाता है, जैसे सरस्वती के हाथ में वीना होगी, जैसे श्यू टिखेशल जी कि अगर बात होगी, जता के अंदर गंगा होगी, साप लिप्टा हुआ होगा, ये कुछ सिंबल्स हैं, उनसे दर्शा आया जाता है कि किस बगवान की बात हो रही है, अब इद्रा गांधी की बात की जायेगी, तो किस से दर्शा आया जाएगा, कैसे दर्श यह नहीं होई है वह पेंटिंगंग जहें और एक तरह से इसे मोग और यह उता रा हुआ है आप शिंबन से पहचानते हैं पेंटिंग को इंद्र गांदी के सामने एक माइक दिया हुआ है तो आप समझ जाए कि दी की बात हो रही है उस पूरी स्टोरी को जो है वो कि वो कैसे मीटिंग ले रही हैं क्या हो रहा है यह सारी चीजे बताई गई है उसके अंदर फिर उस पेंटिंग की कहानी इसी तरह से आगे बढ़ती है वैसे ही वह बंगाल के अंदर कुछ किसी का मर्डर हो गया था किसी नए बहू ने वो ड्राइव का मर्डर कर दिया था उस case related जो है वो एस्टोरी जो है उसको स्टोरी बना करके उसके अंदर पेंटिंग में दर्शाया गया है पड़ूपेंटर दर्शाया है 9-11 हुआ था आपने 9-11 सुना होगा तो जो 9-11 हुआ था आपके जो ट्रेट टावर को गिराया था तो इस सही क्या करते हैं जहाज मार करके तो 9-11 बड़ा मशूर यह है उस उस पर पूरी स्टोरी बनाई हुई है पूरा स्ट्रोल पेंटिंग बनाई हुई है और उसका उसका भी depiction उसके अंदर आपके जो आर्ट के लिए उसके अंदर देखेगा कि बड़े सी पेंटिंग मनाई हुई है उसके अंदर दिवी है एंटरिसिंग बात यह है कि आपको देखने के लिए मिलेगा पैंटिंग के अंदर इस तरह है कि भगवान शंकर आपन को पुलिसमें जो तो यह है। उसको ब्लीफ है उसको और दोनों को जो ला करकर एक एक पेस में खड़ा कर दे रहे हैं। टाइम और इसपेस का कोई खास यह नहीं रख रहे हैं। यानि क्या चीज है कि भगवान शंकर अगर modern times में आये हैं तो किस चीज में वो जा रहे हैं उनको escort कर रहा है कौन? पुलिसमेन escort कर रहा है तो इस तरह की चीजें जो है वो देखने के लिए मिलेंगे आपको नए-नए innovations जो है वो देखने के लिए मिलेंगे सुनामी आई थी उसको डिपिक्ट किया गया है 2004 में सुनामी जो आए थी उसके अंदर जो लोग मरे थे उससे जो related stories है उनको डिपिक्ट किया गया है और इन सब के साथ जो है वो यम वाली story नहीं खोती है यम वाली story यम लोक वाली story punishment और reward वाली story है वो final जो है story वो देखने के जाएगी तो कहने का मतलब क्या चीज़ है कि जो हमारे storytelling का जो tradition है वो बहुत पुराना है उसमें जो rituals, taboos जो उसके साथ आते हैं वो हैं scroll painting के साथ भी फिर उसके बाद जो एक तरह से religious context जो है वो भी इसके अंदर भी दिखता है ये सारी चीज़े हैं लेकिन वही modern time में जो patronage जिस तरह का मिलता है या जिस तरह की demand एक तरह से audience की होती है उसको भी cater करने की कोशिश की गई है कहीं पर local hero पाबुजी को celebrate किया जाता है in paintings के थूरू और in stories के थूरू कहीं पर देवनारायन को किया जा रहा है ये उनको venerate किया जा रहा है वहीं जो है कहीं कही पर जो local stories है यानि बंगाल के अंदर खास करके जो local घटनाए घटी है वो modern times के अंदर जो conflict है एक ancient सोच का पुरानी सोच और modern सोच किया जो conflict है उसको दर्शाय जा रहा है तो जो इस तरह से जो contemporary art है ये contemporary situation है उसको भी art में दिखाया जा रहा है कई दफा क्या है कि यहां पर ह लोगों को देखने के लिए मिल रहा है कि इन traditions के साथ साथ क्या है कि जो patronage देने वाला है वो भी अपने हिसाब से एक तरह से मोड ले रहा है वो patronage जो है जिस चीज को patronage मिल रहे उसको जो है important ज्यादा मिल रहा है और उसके हिसाब से पूरे patronage को मतलब पूरे art form को ही मोड अरद्टर बश्यादा जा रहा है जैसे एक्जाम्पल दिया कि पट्वा जो हैं वो क्या है श्टोरी टेलर से हैं इर्टरु टेलर से मतलब पिक्चर शूमन भी है और स्टोरी टेलर अव्में बिए बतलब एसंड़ आ थैले माफि finns यह वाला झाल रहाय न्मिंद एस प्लि किया उसी हिसाब की painting भी बनानी शुरू कर दी painting बनाना सीख भी गए और जहां horizontal जहां vertical पे scrolls होते थे painting के उसको चुकि drawing room में set करना था उसको vertical बना दिया और वो vertical जो है वो पटवाज ने खुद बना दिया तो इस तरह से क्या देखने के लिए मिल रहा है कि जो old art form है अगर कि किसी तरह का art है वो patronage की हिसाब से जो patterns जिस तरह का चाहते हैं उस हिसाब से भी बदल रहा है और बदल जाता है modern times में बहुत सारी चीज़ें उसको accommodate की जाती है तो यही था आपका इसके लावा जो है यह एक तरह से last lecture है आपका इस में इससे जादा आपको आगे कुछ यह नहीं हमारा syllabus एक तरह से खतम हो गया है फिर भी जब भी जरूरत होगी हम available रहेंगे और हम लोग आपस में फिर बात करेंगे तैंक यू पाल गर आपस्टबस्ट जबड़ाई झाय तैंक यह झाल था है तो और हम आपस्ट उम्राइग्टर कड़ोगी हमारा से बात करेंगे तरह से लिए वार करेंगे ऊपका तरह से जाब पनापा-से पनाप नहीं है तो यह झाल रहाएंगे ज्ग हमारा आपड़गी है